Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो के दौरान हम एंटोमोलॉजी सब्जेक्ट के course title pest of crops and stored grains and their management की टॉपिक stored grain पेस्ट के बारे में बात करने वाले हैं। ये वीडियो पार्ट सेकंड है, यानी कि इस वीडियो से जो पहले का वीडियो था उसके अंदर भी हमने stored grain पेस्ट के बारे में ही बात करी थी, लेकिन उस वीडियो के दौरान हमने rice weevil, lesser grain borer और साथ में खापरा बीटल इनके बारे में बात करी थी और साथ में हमने जाना था कि उनका प्रिवेंशन या कंट्रोल किस तरह से किया जाता है। आज इस वीडियो के दौरान हम stored grain पेस्ट के अंदर red flour beetle, angoumois grain moth, pulse beetle और साथ में ग्रेन माइट्स के बारे में बात करने वाले हैं। साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि एंटोमोलॉजी का ये जो कोर्स टाइटल है इसके ऊपर पहले भी मैं कुछ वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इंसेक्ट के बारे में बात करते हैं जो कि है RED FLOUR BEETLE. अब इसे रस्ट RED FLOUR BEETLE भी कहा जाता है। रस्ट आप जानते हैं जंग, जो कि रेडिश ब्राउन कलर की होती है, तो इसका रंग भी रेडिश ब्राउन सा होता है, इसलिए हम इसे रस्ट RED FLOUR BEETLE भी कहते हैं। और नाम में आ रहा है फ्लोर, फ्लोर यानी कि आटा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि stored grains के जो अलग अलग फ्लोर प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे कि हम कहें सूजी, मैदा वगैरह जो होते हैं, फ्लोर प्रोडक्ट्स के ऊपर इसका इन्फेस्टेशन ज़्यादा देखा जाता है, तो इसलिए हम इसे RED FLOUR BEETLE कहते हैं। ओके, तो नाम से जो जो चीज़ें समझ आती हैं वो हमने जान ली। अब देखिए इसका जो Scientific name है जो हमें याद करना है वो है ट्राइबोलियम कैस्टेनियम। ओके, ट्राइबोलियम कैस्टेनियम इसका Scientific name है। वहीं इसका order देखें तो वो है कोलियोप्टेरा। कोलियोप्टेरा मैंने आपको बताया मोस्ट ऑफ the जो stored grain पेस्ट हम पढ़ रहे हैं उनका जो order है वो कोलियोप्टेरा ही है। family जो है इसकी वो है टेनिब्रियोनिडी। ओके, टेनिब्रियोनिडी इसकी family है। अब इसके हम फूड की बात करें कि इसका इन्फेस्टेशन कहाँ होता है, वैसे तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी आगे इसको हम पढ़ें तो देखिए stored grains and stored products of various kind such as flour, maida, सूजी और groundnut, beans and even dry fruits, यानी कि जो सूखी चीज़ें होंगी, ड्राई चीज़ें हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो है उनके ऊपर इनका इन्फेस्टेशन देखा जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट अगर हम देखें कि इन्फेस्टेशन कैसे देखा जाता है, यानी कि इनका nature of damage क्या है, तो उसके बारे में बात करें the insect does not cause damage to whole grain but mainly feeds on broken और अटैक्ड ग्रेन्स।
The insect does not cause on the damage on whole grains. का मतलब ये हुआ कि हमने जैसा जाना था पिछले वीडियो के अंदर कि जो प्राइमरी stored grain पेस्ट होते हैं उनका अटैक हम देखते हैं होल ग्रेन के ऊपर या कह सकते हैं साउंड ग्रेन पर देखा जाता है, है ना। साउंड ग्रेन का मतलब आप जानते हैं कि पूरे के पूरे दाने को जो डैमेज पहुंचा सकते हैं उनको हमने प्राइमरी stored grain पेस्ट कहा था। लेकिन जैसे कि ये इंसेक्ट पेस्ट है जो कि टूटे फूटे या हम कह सकते हैं ब्रोकन ग्रेन्स के ऊपर अपना इन्फेस्टेशन दिखाते हैं, या हम कह सकते हैं प्राइमरी stored grain पेस्ट ने जो डैमेज पहुंचाया है और उसके बाद फ्लोर वगैरह जो बचा है उनके ऊपर अपना इन्फेस्टेशन दिखाते हैं, तो उनको हम सेकेंडरी stored grain पेस्ट कहते हैं। तो उसी तरह से ये भी एक तरह का हम कह सकते हैं सेकेंडरी stored grain पेस्ट है। क्यों? क्योंकि ये हम देख रहे हैं ब्रोकन और अटैक्ड ग्रेन के ऊपर इसका अटैक देखा जाता है। क्लियर है, समझ आ गई होगी बात। नेक्स्ट लाइन देखिए, it is generally found in association with the khapra beetle, rice weevil and lesser grain borer. पिछले वीडियो के अंदर हमने इन तीनों इंसेक्ट के बारे में अच्छे से बात कर ली थी। तो वो जो प्राइमरी stored grain पेस्ट है उनका जब अटैक हो रहा होता है तब उसके साथ में ये इंसेक्ट भी देखा जाता है, इसलिए लिखा है ये एसोसिएशन में देखे जाते हैं उन इंसेक्ट के साथ। Okay, and does not cause much damage as done by these pest, मतलब इसका डैमेज उतना नहीं होता जितना कि उन सारे पेस्ट का होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं रेड फ्लावर बीटल का इन्फेस्टेशन देखा जाता है। नेक्स्ट देखिए, the insect is specially harmful to flour, maida and सूजी, ये हमने बात कर ही ली थी। In case of severe infestation, flour and flour products turn greyish yellow. जब इन्फेस्टेशन ज़्यादा हो जाएगा तब उस कंडीशन में क्या हम देखेंगे कि जो मैदा वगैरह है वो ग्रेइश येलो कलर का हो जाता है। ओके, उसका रंग बदलने लगता है। एंड हम देखते हैं साथ में और क्या होता है, and become malty which produces pungent smell, मतलब तीखी सी बदबू आने लगती है उसके अंदर से, स्मेल आने लगती है उसके अंदर, है ना। तो उससे क्या होता है, and becomes unfit for human consumption. और ऐसे बदबू वाला आटा वगैरह जो होगा, जो इन्फेस्टेड है ऑलरेडी, उसको हम कंज्यूम नहीं कर सकते, हम उसे मतलब कुल मिला के वो अनफिट हो जाएगा ह्यूमन कंजप्शन के लिए। ठीक है, इस तरह से इसका मेन डैमेज या कह सकते हैं हम इन्फेस्टेशन देखा जाता है। अब देखिए, both grub and adults are responsible for causing damage. हमने जाना ही था कि बीटल्स जो होते हैं उनके लार्वा को हम ग्रब्स कहते हैं, क्लियर होगी बात। लेकिन ग्रब्स और एडल्ट दोनों ही फॉर्म जो है यहाँ पे क्या होती हैं, इन्फेस्टेशन करती हैं, है ना। तो maximum damage is cause during the rainy season, और जो रेनी सीजन होता है जब मॉइस्चर ज़्यादा अवेलेबल होता है तो उस कंडीशन में हम देखते हैं इसका इन्फेस्टेशन ज़्यादा देखा जाता है। क्लियर है। अब अगर इनके हम क्या बात कर लें, लाइफ साइकिल की अगर हम बात करें तो आप जान चुके हैं कि ये कोलियोप्टेरा के हैं। कोलियोप्टेरा लाइफ में चार मेन स्टेजेस, कौन कौन सी, egg, larva, pupa and adult. तो उसमें एग के बारे में सबसे पहले अगर हम बात करें तो वो क्या है, हम देखते हैं 400 to 550 eggs are laid in a complete life cycle of from a single female। मतलब एक फीमेल जो है अपनी पूरी लाइफ साइकिल के अंदर 400 से 550 तक एग दे सकती है। और कैसे देगी? लेड सिंगली इन फ्लोर और अमोंग ग्रेन्स, या तो ग्रेन्स के ऊपर देगी, टूटे फूटे ग्रेन्स के ऊपर, ब्रोकन ग्रेन्स के ऊपर, या हम कह सकते हैं ये हम देखते हैं सिंगली फ्लोर के अंदर, मतलब आटे के अंदर दे देती है एग्स। अब खास बात ये याद रखनी है कि being sticky and covered with flour and dust, इनके जो एग्स होते हैं वो स्टिकी यानी चिपचिपे होते हैं। चिपचिपे होते हैं तो इनके ऊपर आटा चिपक जाएगा या कोई धूल मिट्टी वगैरह चिपक जाएगी, तो उससे क्या होगा, उससे ये इनको रिकॉग्नाइज करना या कह सकते हैं पहचानना मुश्किल हो जाता है। ओके, नेक्स्ट अगर हम देखें ये सिलेंड्रिकल और वाइट कलर के होते हैं। एग्स से क्या बाहर आएगा? ऑफकोर्स ग्रब्स बाहर आएंगे, है ना। तो और ये ग्रब्स फॉर्म को हम यहाँ पे, ग्रब फॉर्म वास्तव में है क्या, लार्वा फॉर्म है। कितने दिनों बाद? तो देखते हैं हम 4 से 12 दिनों बाद एग्स में से लार्वा बाहर आते हैं। अब इन लार्वा या ग्रब्स की क्या खास बात होती है, तो देखिए at hatching grub is 1 millimetre. जब हैच हुआ होता है तब उसकी लेंथ बहुत छोटी यानी कि 1 मिलीमीटर होती है, जो ग्रो करते हुए 5 मिलीमीटर हो जाती है पूरा डेवलपमेंट हो जाने के बाद। पूरा डेवलपमेंट हो जाने के बाद का मतलब ये हुआ कि इनके अंदर अलग अलग तरह की मॉल्टिंग होगी, है ना, बार बार मॉल्टिंग होगी। तो बार बार मॉल्टिंग होगी तो मतलब आगे मैंने लिखा भी है मॉल्ट 6 to 7 time, 6 से 7 बार मॉल्टिंग होगी और पूरा डेवलप होकर ये 5 मिलीमीटर तक लंबा हो सकता है लार्वा। सिलेंड्रिकल इन अपीयरेंस इसका सिलेंड्रिकल है और with its body segment having number of fine hairs, और इनकी बॉडी सेगमेंट्स में फाइन हेयर्स या बाल देखे जाते हैं। क्लियर है। लार्वा से अब क्या बनेगा, प्यूपा आएगा, प्यूपा स्टेज आएगी, रेस्टिंग पीरियड हम कह सकते हैं एक तरह से। तो वो कब आएगा, तो देखिए 27 to 90 days, है ना, मतलब 27 से 90 डेज, इतना बड़ा डिफरेंस क्यों? एनवायरमेंटल कंडीशंस की वजह से। जैसे नेक्स्ट में लिखा भी है कि 30 degree Celsius temperature is it becomes full grown in 20 to 25 days. 30 degree temperature अगर मिल जाएगा तो ये 20 से 25 दिन में ही प्यूपा स्टेज में आ जाएगा, मतलब लार्वा पूरी तरह से ग्रो कर जाएगा। लेकिन अगर एनवायरमेंटल कंडीशन अच्छी नहीं है, अलग अलग तरह से इसके लिए ऑप्टिमम नहीं है, तो इसको 27 to 90 days यानी 90 दिनों तक का भी टाइम लग सकता है। क्लियर है। अब देखिए लार्वा से क्या बन रहे हैं, प्यूपा बन रहा है। तो ये प्यूपा के बारे में भी अगर हम जानें, on the surface of the food initially white in which turns into yellow, मतलब ये इनिशियली तो वाइट कलर के होते हैं और फिर बाद में प्यूपा येलो कलर का हो जाता है। और कहाँ पे प्यूपा स्टेज आती है, तो फूड या हम कह सकते हैं जो हमारा आटा वगैरह है वहीं पे इसका इन्फेस्टेशन हो रहा है, तो वहीं पे इसकी प्यूपा स्टेज भी हो जाती है। अभी जो प्यूपा है वो कितनी दिन तक रहेगा इसके अंदर, प्यूपा के अंदर ही कब तक रहेगा, तो हम देखते हैं 5 से 9 दिनों तक।
5 to 9 days के बाद ये किसमें ऑफकोर्स एडल्ट्स बाहर आएंगे। इसमें से एडल्ट फॉर्म कैसा बताया था, शुरू में ही बताया था, रस्ट रेड यानी कि रेडिश ब्राउन कलर का होगा। क्लियर है। लेंथ इसकी कितनी होगी, 3.5 मिलीमीटर होगी, ब्रेथ 1.2 मिलीमीटर होती है। Last 3 segment form an enlarge terminal end in the antenna. अब इनके जो एंटीना होते हैं उसके लास्ट का जो छोर होगा, टर्मिनल होंगे, वो थोड़े से बड़े होते हैं। कुछ इस तरह से कैरेक्टरिस्टिक्स या हम कह सकते हैं कुछ बातें जानी हमने एडल्ट्स के बारे में। एडल्ट्स का काम क्या है, खाना पीना, पॉपुलेशन करना और फिर से एग लेकर देना, है ना। तो मतलब वापस क्या है, एडल्ट्स जो हैं 2 से 3 दिन बाद एग्स लेकर आएंगे। एग लेन करने के बाद वापस लाइफ साइकिल कंटिन्यू होगी। तो इस तरह से इनका लाइफ साइकिल देखा जाता है। टोटल लाइफ साइकिल जो कितने दिनों का है वो हम देखते हैं 38 से 114, मतलब 38 से 114 दिन का इनका लाइफ साइकिल है। और इस तरह से इनका लाइफ साइकिल है। I hope ये चीज़ आपको समझ आई होगी। लेकिन अब हम इसका कंट्रोल या मेजरमेंट के बारे में, management के बारे में नहीं बात कर रहे। क्यों? क्योंकि इससे जो पहले का वीडियो था उसके अंदर हमने stored grain पेस्ट के प्रिवेंशन के मेजर्स, उनको किस तरह से कंट्रोल किया जाता है, पूरा कॉन्सेप्ट वगैरह है, उसके बारे में अच्छे से बात कर ली है। अगर आपने इन केस वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है ही, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट इंसेक्ट पेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है angoumois grain moth. अब इसका नाम बड़ा अजीब लगता है मुझे, angoumois, है ना, क्यों रखा गया है इसका ऐसा नाम? तो फ्रांस के अंदर एक जगह का नाम है angoumois, तो उस जगह इसका इन्फेस्टेशन सबसे पहली बार नोटिस किया गया था, तो इस वजह से इसका नाम रखा गया है angoumois grain moth. Just a general knowledge के लिए याद रख लीजिएगा। और अगर हम इनके Scientific name की बात करें तो वो है सिटोट्रोगा सीरियलेला, ठीक है, सिटोट्रोगा सीरियलेला इसका Scientific name है। order खास है लेपिडोप्टेरा। खास क्यों है? क्योंकि हमने अब तक जितने भी stored grain पेस्ट देखे, मैंने सबके अंदर एक लाइन ऐड करता गया कि most of the stored grains जो होते हैं वो कोलियोप्टेरा के अंदर आते हैं, लेकिन ये एक ऐसा है स्टोर्ड ग्रेन जो किस में आता है, लेपिडोप्टेरा के अंदर आता है, ध्यान रखेंगे आप इसे। तो ये लेपिडोप्टेरा के अंदर इसका order है और इसकी family जो है वो है गेलिचिडी, है ना, इसका order गेलिचिडी, family इसकी गेलिचिडी है। और इसका फूड हम देखें, इन्फेस्टेशन किस पे देखा जाता है, तो देखिए वीट, मेज, राइस, बार्ली और ज्वार, मतलब अलग अलग तरह की सीरियल क्रॉप्स जो हैं उनके ऊपर इसका अटैक देखा जाता है। और कैसे देखा जाता है, nature of damage की अगर हम बात करें तो देखिए जो infestation of this pest starts when the crop is still in the field. जब फील्ड में होती है क्रॉप उस वक्त ही इसका इन्फेस्टेशन स्टार्ट हो जाता है। And the grain is in the milk stage. Milk stage आप जानते होंगे मैच्योरिटी की स्टेज होती है जो सीरियल क्रॉप्स के अंदर, तो उस मिल्किंग स्टेज के अंदर इसका इन्फेस्टेशन हो चुका होता है, मतलब ये इन्फेस्ट करना शुरू कर देता है। This infestation continues to increase unchecked right up to the time when the harvest is waiting for.
Threshing, मतलब थ्रेशिंग होने से पहले अगर हमने इसको चेक नहीं किया है, इसका इन्फेस्टेशन हो चुका है, तो ये लगातार ग्रेन्स के अंदर क्या करता जाता है, डैमेज पहुंचाता जाता है। The damage to the grain is always caused by the larva which bore into the grain. अब ये मॉथ तो करेगा नहीं, हम देख सकते हैं इन्फेस्टेशन। यहाँ हम देखते हैं लार्वा जो होते हैं उसके, वो ग्रेन के अंदर चले जाते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, डैमेज कॉज करते हैं। ध्यान रखिएगा ये लार्वल स्टेज जो है वो क्या करती है, डैमेजिंग होती है इसकी। Once it has entered the grain, the larva eats out the kernel unseen, है ना, कर्नेल जो होते हैं उसको बुरी तरह से ये खत्म करने लगते हैं। The infested grains are hollowed, पूरी तरह से खोखले हो जाते हैं grains out by the larva and filled with their excreta and webbing, है ना, मतलब अपने जाल वगैरह बना के और एक्सक्रीटा से भर देते हैं पूरे ग्रेन को और पूरी तरह से ग्रेन खराब हो जाता है। Its infestation generally does not extend beyond a few inches below the surface of stored grains. Stored grains जो होते हैं उनकी सरफेस से ज़्यादा गहराई में नहीं देखे जाते, मतलब ऊपर ऊपर की लेयर में ही इसका इन्फेस्टेशन देखा जाता है। Where the moisture content of the grain is high during storage. Storage के अंदर हम देखते हैं मॉइस्चर कंटेंट जहाँ ज़्यादा होता है उसी उन लेयर्स के अंदर ही इसका इन्फेस्टेशन देखा जाता है, है ना। अगर मान लीजिए यहाँ पे पूरा ढेर लगा हुआ है तो उसके ऊपर ऊपर की लेयर्स के अंदर ही इसका इन्फेस्टेशन देखा जाएगा, इसके लार्वा का। और अब देखिए वेयर, तो हमने जाना है इसका मॉइस्चर इसको मतलब मैटर करता है, तो वही आगे लिखा है the maximum damage is caused during month of monsoon. Monsoon का जो सीजन होता है, है ना, जुलाई, अगस्त और सितंबर, उस दौरान इसका देखते हैं हम क्या देखा जाता है, इन्फेस्टेशन ज़्यादा देखा जाता है। ओके, और अब इनकी अगर हम लाइफ साइकिल के बारे में बात करें तो जैसा कि आप समझ चुके होंगे कि ये लेपिडोप्टेरा है, तो लाइफ में चार मेन स्टेजेस होंगी, egg, larva, pupa and adult. Eggs की क्या खास बातें हैं तो देखिए eggs are laid in depressions, cracks in floor और होल्स इन the grain. या तो ग्रेन के अंदर होल करके ही उसमें एग ले कर दिए जाएंगे, या फ्लोर वगैरह के जो क्रैक्स वगैरह होते हैं, दरारें वगैरह पड़ी होती हैं जहाँ ज़मीन पे या फ्लोर पे जहाँ इसे स्टोर किया गया है ग्रेन को, वहाँ पे इसका हम देखते हैं एग्स लेइंग की जाती है। ओवल शेप के होते हैं, 0.5 मिलीमीटर लेंथ होती है इनकी। और हम देखते हैं initially white in the colour, शुरू में वाइट कलर के होते हैं, but soon changes to white bright red colour, bright red colour के हो जाते हैं थोड़े टाइम बाद ये। A single female can lay up to 400 eggs, एक अकेली फीमेल 400 तक एग्स को ले कर सकती है अपनी लाइफ टाइम के अंदर। तो इस तरह से हम देखते हैं ये जो एग्स हैं, अब इनमें 4 से 7 दिन बाद क्या होगा, हैचिंग होगी। हैचिंग से क्या निकलेंगे, लार्वा बाहर आएंगे। तो लार्वा की अगर हम बात कर लें, through soft spots enters into the.
लार्वा है वो ग्रेन का जो सॉफ्ट पार्ट होगा उसके ऊपर अपने अटैक करते हुए उसके अंदर एंटर कर जाएंगे। क्लोजेस the entry whole, और एंट्री होल को फिर आप क्या कर लेते हैं, ये अपने एक्सक्रीटा वगैरह से या वेब से बंद कर लेते हैं, ठीक है, by silken webs and develops full grown, और उसके अंदर ये अपनी पूरी पूरी ग्रोथ करते हैं। तो ये कितनी ग्रोथ हो जाती है फिर ये 6 मिलीमीटर लॉन्ग हो जाते हैं। ओके, 6 मिलीमीटर लॉन्ग होने से पहले कितनी बार मॉल्टिंग होगी इसकी, तो देखिए हम देखते हैं कि 5 टाइम इनकी मॉल्टिंग होती है। 14 से 20 दिन के अंदर इसकी ये मॉल्टिंग कंप्लीट होने के बाद ये प्यूपा स्टेज के अंदर चले जाते हैं। प्यूपा स्टेज कैसे होती है, तो देखिए larva spins a silken cocoon inside the grain. अब ग्रेन के अंदर ही बड़ा हुआ है, ग्रेन के अंदर ही अपने कोकून बना लेगा और हम देखते हैं क्या हो जाएगा, ये अपनी प्यूपा स्टेज में चला जाएगा inside the grain. Transform itself into a brown pupa, और ये प्यूपा बाद में ब्राउन कलर का हो जाता है। 5 मिलीमीटर इसकी लेंथ होती है। ओके, प्यूपा जो है फेवरेबल कंडीशंस अगर होंगी तब 7 से 10 दिन बाद उसमें से एडल्ट्स बाहर आ जाएंगे। एडल्ट्स आप जान चुके हैं एक तरह से मॉथ है, है ना। तो कैसा कलर होता है उनका, तो येलोइश ब्राउन कलर होता है इनका, और 6 मिलीमीटर इनकी लेंथ होती है। और अगर इनके पंख की लेंथ मिलाकर हम देखें तो ये 12 मिलीमीटर इनकी लेंथ होती है। एडल्ट्स जानते हैं आप कॉपुलेशन के बाद वापस 3 से 4 दिन बाद, 2 से 3 दिन बाद एग्स लेइंग करेंगे और एग लेइंग के बाद वापस लाइफ साइकिल चल पड़ेगा। ओके, तो टोटल लाइफ साइकिल जो है इनका 27 टू 40 डेज, 27 से 40 दिन का इनका पूरा लाइफ साइकिल होता है। तो इस तरह से हमने angoumois grain moth के nature of damage, उनकी क्लासिफिकेशन और साथ में इनके लाइफ साइकिल को जाना। ओके, तो चलिए angoumois grain moth के बाद अब तीसरे इंसेक्ट पेस्ट के बारे में बात करते हैं जो कि है pulse beetle. नाम से समझ आ रहा है pulse beetle, यानी कि इसका डैमेज पल्सेस के अंदर देखा जाएगा, है ना। Scientific name देख लीजिए, ये है कोलेसोब्रुचस चाइनेंसिस। इसे ब्रुचस बीटल भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा कॉमन नेम के रूप में। ब्रुचस बीटल किसे कहा जाता है, हम pulse beetle को कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसके Scientific name में आप देख सकते हैं कोलोसोब्रुचस चाइनेंसिस है। चाइनेंसिस चाइना नाम आ रहा है, तो ध्यान रखिएगा जनरल नॉलेज के लिए कि इसका फर्स्ट टाइम इन्फेस्टेशन चाइना में देखा गया था। तो कोलोसोब्रुचस चाइनेंसिस इसका Scientific name है। order वापस आ गया कोलियोप्टेरा, family इसकी ब्रुचिडी है ना, ब्रुचस की family ब्रुचिडी है, याद रख सकते हैं आप इसे। कोलियोप्टेरा ही है, जैसा कि जनरली stored grain पेस्ट के order होते हैं तो उसका भी सेम order कोलियोप्टेरा ही है। कॉमन नेम इसका ध्यान रखेंगे आप। एक तो मैंने बताया ब्रुचस बीटल भी कहते हैं, इंडिया में इसे धोरा या चिराइया, धोराना और साथ में धनुर, इस तरह के अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। फूड, इसकी फूड या इन्फेस्टेशन कहाँ देखा जाता है तो समझ चुके होंगे कि भाई pulse beetle है तो पल्सेस अलग अलग तरह की जो हैं, यानी कि अरहर, मूंग, उड़द, Pea, gram, lentil, cowpea, soybean, मोठ, तो इन तरह से अलग अलग तरह के जो पल्सेस क्रॉप हैं उसके ऊपर इसका हम देखते हैं इन्फेस्टेशन देखा जाता है। कैसे देखा जाता है? nature of damage की अगर हम बात करें, generally damage starts in the leguminous pods. तो कलियां वगैरह जब लगी हुई होती हैं फील्ड के ऊपर, उस दौरान ही इसका डैमेज स्टार्ट हो चुका होता है, लग चुका होता है ये बीटल्स पे। In the field from where they are carried to storage godown, है ना, मतलब फील्ड में ही इसका इन्फेस्टेशन हो गया, अब उसको हम गोडाउन्स के अंदर ले गए तो फिर ये गोडाउन में भी आ जाते हैं फिर, है ना। तो हावेवर, तो इस तरह से इसका मतलब कुल मिला के डैमेज होना शुरू हो जाता है, फील्ड से ही देखा जाता है। Both grubs and adults beetles are responsible for the damage. Grubs और बीटल दोनों ही स्टेज इसकी डैमेजिंग है। कैसे है? The grubs cause damage by cutting out the entire content of the grain, और अंदर का जितना भी दाने के अंदर जितना भी मटेरियल है उसको तो ख़त्म अंदर खाने लगेगा ही, और साथ में हम देखते हैं leaving only the shell behind, और सिर्फ उसका शेल जो है वो बचा रह जाता है। तो इस तरह से इसका डैमेज देखा जाता है। अभी जो शेल या कह सकते हैं ग्रेन जो है जिस पे डैमेज हुआ है, the damaged grain are unfit for human consumption, human उसे कंजप्शन नहीं कर सकता, as well as for the sowing purpose, और ना ही उसकी हम सोइंग वगैरह कर सकते हैं। तो इस तरह से कुल मिला के काफ़ी डैमेज हो जाता है। The maximum damage जुलाई से सितंबर में देखा जाता है, और the losses caused of 40 to 50% in the storage, और 40-50% तक इसके अंदर डैमेज देखे जाते हैं स्टोरेज कंडीशंस के अंदर। तो इस तरह से कुछ बातें हमने जानी pulse beetle के बारे में। अगर अब इसके लाइफ साइकिल के बारे में भी बात कर लें तो कोलियोप्टेरा है, लाइफ में चार मेन स्टेजेस होंगी, समझ आ ही गया कौन सी, eggs, larva, pupa and adults. Eggs किस तरह से ले किए जाते हैं? तो laid on the developing pods outside और इनसाइड, या तो जो पॉड्स होते हैं या तो उसके बाहर ले किए जाते हैं या उसके अंदर ले किए जाते हैं। कैसे रंग के होते हैं? येलोइश वाइट कलर होता है इनका, और 60 to 90 eggs ले किए जाते हैं एक लाइफ टाइम में फीमेल के द्वारा, है ना, 60 से 90। ओके, वाइट कलर के हैं, येलोइश वाइट कलर का इनका कलर है। तो इस तरह से एग्स जो हैं वो 4 से 5 दिन बाद उसमें से लार्वा बाहर आएंगे। कोलियोप्टेरा में लार्वा को हम क्या कह सकते हैं? ग्रब्स कह सकते हैं। तो grubs are hatching bore the grains and develop inside. अभी जो ग्रब्स बाहर आए हैं वो क्या करेंगे? ग्रेन्स के अंदर डैमेज पहुंचाएंगे और then उसके अंदर इनसाइड पहुंच जाएंगे। Entry hole is generally too small. अभी जो एंट्री होल जो होते हैं ना, इसलिए हम कहते हैं कि इसका जो इन्फेस्टेशन है वो मेजर ही नहीं कर पाते हम जल्दी से, है ना, स्पेक्टेकुलर नहीं होता, मतलब जल्दी से हम देख नहीं पाते कि इसका इन्फेस्टेशन हुआ है, क्योंकि बहुत छोटा सा होल बना के इसके अंदर इसका ये एकदम नोटिसेबल नहीं होता है इसका होल जो होता है। तो entry hole is very too small, generally too small and gets healed soon, और वो जो कि हील भी हो जाता है। The full grown grub is about 5 millimetre long, और अंदर जो ग्रब बैठा है अपना मतलब जो भी डैमेज पहुंचा रहा है वो फुल ग्रोन होके 5 मिलीमीटर लॉन्ग हो जाता है, वाइट कलर का होता है कलर के अंदर विथ ब्राउन हेड, और कलर इसका जो हेड है वो ब्राउन कलर का होता है। ओके, अभी जो ग्रब है 14 से 21 दिन बाद प्यूपा स्टेज के अंदर आता है। Pupates inside the grain, grain के अंदर बैठा है तो ग्रेन के अंदर ही इसका प्यूपेशन हो जाएगा। Pupa is brown in colour, brown colour का प्यूपा होता है। Pupa 4 days in favourable condition, 4 दिन की फेवरेबल कंडीशंस के बाद एक्सटेंड हो जाता है। मतलब कुल मिला के 4 दिन की फेवरेबल कंडीशंस के बाद ये एडल्ट्स में, इसमें से एडल्ट्स बाहर आ जाएंगे। लेकिन अगर ड्यूरिंग विंटर, सर्दियां हैं, तो उस दौरान हम देखते हैं extends to 4 weeks during winter, है ना, मतलब विंटर के अंदर ये 4 हफ्ते तक भी एक्सटेंड हो सकता है ये टाइम। तो इस तरह से अब इसके बाद इसमें से एडल्ट्स बाहर आते हैं। एडल्ट्स के कैरेक्टरिस्टिक्स जानते ही हैं कि चॉकलेट कलर से इसका कलर होता है, फोटो में आप देख सकते हैं, इमेज में आप देख सकते हैं। और इसके अंदर हम देखते हैं 3.2 मिलीमीटर इन लेंथ, लेंथ इनकी 3.2 मिलीमीटर होती है। Antenna are serrate type in female and pectinate in case of male.
तो यानी कि एंटीना जो है वो सेरेट टाइप है किसमें, फीमेल्स के अंदर। सेरेट टाइप मतलब इनके एज अ सॉ लाइक, मतलब जैसे आरी सी होती है तो आरी जैसे इसके एंटीना देखे जाते हैं। एंड पेक्टिनेट टाइप आप जानते हो कि कॉम्ब लाइक हम देखते हैं एंटीना। तो इनके अंदर अलग अलग तरह से मतलब एंटीना के शेप्स देखे जाते हैं। तो फीमेल में इनके सेरेट टाइप होते हैं और मेल के अंदर पेक्टिनेट टाइप के एंटीना देखे जाते हैं, जो कि 3 से 4 दिन बाद अभी एडल्ट्स पॉपुलेशन के बाद वापस एग लेइंग करते हैं। और ये एग लेइंग के बाद वापस larva, pupa, adults and all वापस लाइफ साइकिल चल पड़ता है। तो टोटल लाइफ साइकिल हम देखते हैं समर्स में इसका 25 से 34 डेज के अंदर होता है। विंटर के अंदर हम देखते हैं 49 टू 58 डेज के अंदर, 50 से 58 दिन के अंदर इसका लाइफ साइकिल देखा जाता है। ओके,
तो चलिए अब लास्ट पेस्ट के बारे में और बात कर लेते हैं जो कि है grain mite, या जिसे हम फ्लोर माइट भी कह सकते हैं, है ना। ग्रेन या फ्लोर पे इसका अटैक देखा जाता है, है ना। तो अब माइट्स के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन जितनी है वो क्या है आपको मैं बताना चाहूँगा कि माइट्स जो हैं इंसेक्ट्स नहीं है, है ना। वैसे मेरे ख्याल से आपको ऑलरेडी पता होगा कि माइट्स और माइट्स को हम इंसेक्टा क्लास के अंदर नहीं रखते, ये इंसेक्ट नहीं है, है ना। लेकिन पेस्ट तो है ही, क्योंकि पेस्ट कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म जो हम देख रहे हैं कि क्रॉप्स वगैरह को डैमेज पहुंचाता है तो उसे हम पेस्ट कह देते हैं। तो मतलब माइट्स भी पेस्ट हैं, है ना। तो किस तरह से ये इंसेक्ट से अलग होते हैं उसकी अगर हम बात कर लें तो mites differs from insect in that they have only two main segment in their body. Insect की बॉडी आप जानते हैं 3 पार्ट में बटी होती है, हेड, थॉरेक्स एंड एब्डोमिनल। लेकिन माइट्स की जो बॉडी है उसके अंदर मेन 2 ही पार्ट होते हैं। ओके, तो मतलब जो कि क्या है, कंबाइंड हेड एंड थॉरेक्स, आगे के पार्ट में कंबाइंड हुए हुए होते हैं हेड और थॉरेक्स, और दूसरा पार्ट जो है इसका वो है एब्डोमिनल, है ना। तो इसलिए इसे हम कह सकते हैं कि ये इंसेक्टा से अलग है। और भी साथ में डिफरेंस होते हैं कि adults have 4 pair of legs, insects के अंदर एग्स के हम देखते हैं इनके जो इंसेक्ट जो होते हैं उनके अंदर 3 पेयर ऑफ लेग्स होते हैं, लेकिन माइट्स जो हैं उनके अंदर कितने पेयर ऑफ लेग्स देखते हैं हम? 4 पेयर ऑफ लेग्स देखे जाते हैं। Okay, all species of mites are wingless. Mites के अंदर विंग्स नहीं होते, लेकिन इंसेक्ट्स में तो होते हैं, है ना। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये हुआ कि डिफरेंट हैं माइट्स किससे? इंसेक्ट से, इसलिए इन्हें हम इंसेक्टा क्लास के अंदर नहीं रखते। और हम बात करें इनके क्लासिफिकेशन की, तो किस तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं हम, तो देखिए इनका किंगडम एनिमेलिया ही है, फाइलम आर्थ्रोपोडा ही है, लेकिन क्लास चेंज हो चुकी है। क्लास क्या है? एरेक्निडा इनकी क्लास है। ओके, इंसेक्टा नहीं है, एरेक्निडा है, बार बार बोल रहा हूँ। order जो है वो है सार्कोप्टिफॉर्म्स। सार्कोप्टिफॉर्म्स इसकी क्या है? order है। family इसकी एक्रिडी है, एक्रिनिडा की एक्रिडी, ध्यान रख सकते हैं आप इसे, एक्रिडी। और जीनस जो है वो है एक्रस, और लास्ट में स्पीसीज की हम बात करें तो वो है सिरो, है ना। तो एकेरस सिरो इसका Scientific name हो जाएगा। जीनस और स्पीसीज को मिला के हम Scientific name बोलते हैं, तो फिर एकेरस सिरो इसका Scientific name है। तो फ्लोर माइट्स का कंटेमिनेशन या कह सकते हैं हम इन्फेस्टेशन कैसे देखा जाता है वो भी नीचे लिखा गया है कि floor mites contaminate grains, floor और एनिमल फीड्स जो होते हैं, जो एनिमल्स को खाना दिया जाता है उनके ऊपर इसका अटैक देखा जाता है। क्रिएट्स एलर्जेंस, और इस तरह से ये अपने एलर्जेंस छोड़ जाते हैं कि उनको हम या ना तो एनिमल फीड कर सकते हैं और ग्रेन्स वगैरह को हम भी फीड नहीं कर सकते। एंड आगे लिखा है and also transfer pathogenic micro organisms, pathogenic micro organisms भी होते हैं उसमें, तो ये कुल मिला के कंजप्शन के लिए अनफिट हो जाता है। Food stuff acquires a sticky sweet smell and an unpalatable taste, taste भी ख़राब हो जाएगा और साथ में उसमें से बदबू भी आने लगती है। ठीक है, तो कुल मिला के ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो अवेलेबल नहीं थी मेरे पास इसकी, तो इसलिए मैंने जितनी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल मुझसे हो पाई मैंने आपको बताया किसके बारे में, ग्रीन माइट्स के बारे में। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो, और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर मैंने जो कुछ भी एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। और साथ में अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह के वीडियोस के लिए जुड़े रहिए agricultural studies से।